पैसा कमाने की इच्छा रखना और अपने सपनों को पूरा करना ज़्यादा जस्टिफाई है वेस्टेज ऑफ मनी से। चलिए बढ़ते हैं gtl इंफ्रा की ओर, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज शेयर 5% बढ़कर 2.10 पर ट्रेड करता दिखा। इंट्राडे हाई जबकि 2.10 और लो 1.90 रहा। वैसे मार्केट डेप्थ में आज बाइंग ऑर्डर्स ज़्यादा रहे कंपैरिजन टू सेल ऑर्डर। एक नज़र दिसंबर एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न की ओर भी डाल लेनी चाहिए, जहां पर promoter share holding as such same ही है और फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट होल्डिंग भी। लेकिन दूसरी ओर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने अपनी होल्डिंग्स को कम किया, जो कि 59.72% से कम होकर 51.72% की रह गई। क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स पर हमारी नज़र बारीकी से रहेगी। सेल्स फिगर्स को लेकर पहले भी कोई कंप्लेंट नहीं रही और इस बार भी उम्मीद ऐसी ही है, लेकिन लॉस की सिचुएशन से निकलकर अगर कंपनी प्रॉफिट में आ जाए तो फिर बात ही कुछ और होगी। काफ़ी टाइम से शेयर 1.50 और 1.90 के बीच ज़्यादा घूमता नजर आया, लेकिन वहां से सपोर्ट बनाता हुआ इसमें अच्छे करेक्शन भी देखने को मिले। बाकी पास्ट परफॉर्मेंस को देखकर ये क्वार्टर में ज़्यादा उम्मीद करना जस्टिफाई नहीं लगता। देखो, ये मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि कंपनी पर डेट बर्डन भी ज़्यादा है, दूसरी ओर हाई इंटरेस्ट पेमेंट भी देनी पड़ती है। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी लॉस में ही रह सकती है, लेकिन देखना होगा कंपनी 5G का कितना बड़ा बेनिफिट उठा पाती है, क्योंकि इसके क्लाइंट की लिस्ट में बड़े नाम शामिल हैं जैसे Jio, Airtel, Vodafone Idea. Retail investors को ज़्यादा वॉच आउट रहने की नीड है, क्योंकि लास्ट में लॉस की सिचुएशन उनके साथ रहती है। छोटे मोटे अमाउंट लगाकर हम रिस्क के साथ या कहीं थोड़े रिस्क के साथ प्रॉफिट कमाना अलग बात होती है। जिस हिसाब से शेयर परफॉर्म करता दिखा उसको देखकर अब 1.90 से 2.30 के बीच ज़्यादा घूमता नजर आ सकता है। वैसे ये स्टॉक पर अभी रेड फ्लैग भी है, आप जानते ही होंगे प्रोमोटर शेयर प्लेजिंग 100% है, जो कि पॉजिटिव पॉइंट हो ही नहीं सकता। कुल मिलाकर अभी तो इस कंपनी में नेगेटिव पॉइंट्स की भरपूर भरमार है। अपनी पॉकेट का हिसाब देखकर ही हमें अच्छे स्टॉक्स को सर्च करना चाहिए। वैसे हर वीक हम ऐसे काफ़ी सारे स्टॉक्स कवर करते हैं जो कि इन्वेस्टर्स के लिए बेनिफिशियल रहे हैं। बाकी आप अपने एडवाइज़र से लगातार कंसल्ट करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.